Very good morning dear teachers. आज का जो मेरा वीडियो है वो खासकर टीचर्स के लिए है। आज जैसे कि आप जानते हैं कि आज से आपके सभी के जो हॉलीडे शुरू हो चुके होंगे, समर हॉलीडे जो है वो सभी के शुरू हो चुके होंगे। टीचर सोच रहे हैं कि अब उनको रेस्ट मिल जाएगा, लेकिन ये समय रेस्ट करने का नहीं है, इसमें कुछ नया सीखने का है। क्योंकि मैं आपको बताना चाहता हूँ कि अभी पेंडेमिक ख़त्म नहीं हुआ है, हो सकता है आगे भी आपको ऑनलाइन पढ़ाना पड़े बच्चों को, हो सकता है पूरा साल आपको आगे भी ऑनलाइन ही पढ़ाना पड़े। तो ऑनलाइन कैसे पढ़ाते हैं ये तो सब आपने सीख ही लिया होगा कि ऑनलाइन क्या होता है, कोई भी प्लेटफॉर्म यूज़ करके आप ऑनलाइन पढ़ा सकते हो। लेकिन आप अपने जो वीडियोज़ है वो कैसे शूट कर सकते हो, educational video. क्योंकि क्या होता है कभी-कभी हमारे स्कूल से ऐसा बोला जाता है कि आपको वीडियो शूट करके भी बच्चों को सेंड करना है। देखो, इसमें स्कूल का कहना भी सही है क्योंकि बहुत सारे बच्चे जो लाइव क्लास अटेंड नहीं कर पाते हैं या कुछ लोग बाद में एडमिशन लेते हैं, उनके लिए बहुत ज़रूरी हो जाता है कि अगर आपका वीडियो पहले से रखा है, ये वीडियो आपने सेंड कर दिया है, तो वो बच्चे जो क्लास अटेंड नहीं कर पाए उनके लिए बहुत ही बेनिफिशियल रहता है। इस कारण से जो स्कूल्स हैं वो ऐसा बोलते हैं अपने टीचर्स को। तो क्यों ना हम आज इस वीडियो के माध्यम से सीखते हैं कि किस प्रकार से हम हमारा educational video बहुत अच्छी तरीके से शूट कर सकते हैं और वो भी बिना किसी खर्च के। देखिए, मैं जो आपको बताऊंगा वो ऐसा तरीका बताऊंगा जिससे आपको कोई भी खर्च नहीं करना पड़ेगा, एक रुपये भी आप खर्च किए बिना आप अच्छे से अपना वीडियो शूट कर सकते हैं। और इन्हीं वीडियो को जो मैं अब जिस तरीके से आपको बता रहा हूँ, उन्हीं वीडियो को आप अपने जो लाइव प्लेटफॉर्म है, जिस जिस तरह से आप स्कूल में पढ़ाते हैं, उसको भी इसी टाइप से आप पढ़ा सकते हो और बहुत बच्चे बहुत उसको अप्रिशिएट भी करते हैं। तो चलिए सीखते हैं। पहले मैं आपको बताता हूँ जिसमें बिना कोई खर्च किए आप कैसे अपना वीडियो शूट कर सकते हो। तो देखिए, इसमें कौन-कौन सी चीज़ चाहिए पहले मैं वो बता देता हूँ।
तो सबसे पहले तो मैं आपको बताऊं कि सबसे पहले आपको एक, एक हेडफोन की ज़रूरत पड़ेगी। ये सभी मोबाइल के साथ फ्री आता है, तो इसमें आपको कोई भी खर्च नहीं करना पड़ेगा। ये हो गया आपका हेडफोन। लेकिन आप चाहते हैं कि आपकी जो साउंड है बहुत अच्छी आए, साउंड आपकी बहुत अच्छी आए, क्योंकि educational video में साउंड की बहुत ही ज़रूरत होती है। तो अगर आप बहुत अच्छा साउंड देना चाहते हैं अपने बच्चों को, तो आप एक माइक खरीद लीजिए। जैसे देखिए, मैंने एक माइक ख़रीदा है, ये बोया का एक माइक है, ठीक है, ये पूरा माइक है। आप इसका जो एक पॉइंट है वो यहाँ लगा हुआ है और दूसरा पॉइंट जो है वो मेरे मोबाइल कैमरे में लगा हुआ है। तो इस टाइप से आप कोई भी एक जो माइक है वो परचेस कर सकते हो, और नहीं तो आप इससे भी काम चला सकते हो, ये भी बहुत अच्छे से वर्क करता है, ठीक है, ओके। जो तीसरी चीज़ है वो है मोबाइल स्टैंड। अब मोबाइल स्टैंड कैसे बनाना है, देखिए मार्केट में मोबाइल स्टैंड मिलते हैं लेकिन बहुत महंगे होते हैं वो। हम लोग घर पे ही बना सकते हैं मोबाइल स्टैंड। कैसे बनाएंगे वो देखिए आप। ये देखिए मैंने बनाया, एक स्केल थी मेरे पास पड़ी हुई, इस स्केल में मैंने क्या करा कि इस मोबाइल का जो डिब्बा था उस डिब्बे को मैंने यहाँ पे फिक्स कर लिया। आप ऐसे ही फिक्स कर सकते हो और आप इसको लंबे में भी फिक्स कर सकते हो, ये आपके ऊपर है। मैंने इस टाइप से कर लिया, तो इस टाइप से आप फिक्स कर लिया और इसमें एक छेद कर दीजिए। देखिए मैंने दो छेद किया, आप एक छेद कर सकते हैं। मैंने दो होल इसमें इसलिए किए हैं क्योंकि मैं कभी कोई सा मोबाइल यूज़ करता हूँ, कभी कोई सा मोबाइल यूज़ करता हूँ। क्या होता है, किसी में कैमरे का अलग साइड होता है, किसी में कैमरा अलग साइड होता है। इस कारण से मैंने इसमें दो होल किए। आप चाहें तो इसमें एक होल भी कर सकते हैं। आप जहाँ भी आपका कैमरा होगा उस हिसाब से आप होल कर सकते हैं, ठीक है। इसके बाद मैंने एक होल यहाँ पे किया है। देखिए ये होल दिख रहा है आपको, ये होल मैंने इसलिए किया है कि आप हेडफोन लगाना चाहते हैं या कोई माइक लगाना चाहते हैं अपने मोबाइल में तो आप इसमें लगा सकते हैं, इसलिए मैंने ये छेद किया। तो इस तरह से आप अपना मोबाइल स्टैंड बना सकते हो। सपोज़ करिए ये भी आपके पास ये डब्बा है जो गुम गया है या आपने फेंक दिया है, कुछ भी हुआ है, आपके पास इस टाइप का डब्बा नहीं है, तो क्या करें, उसके लिए भी एक तरीका है। देखिए उसके लिए आप इस प्रकार की कोई लकड़ी की जो एक पटिया आता है वो पटिया ले लीजिए। कितना ये तो वही तो बहुत बड़ा है, आप छोटा भी ले सकते हो। मेरे पास इतना बड़ा था तो मैंने इतनी बड़ा यूज़ कर लिया, और मैं इसी को यूज़ करता हूँ, इसको कम करता हूँ, इसको ज़्यादा करता हूँ। इसका कारण ये कि इस पर आसानी से हम किधर भी मोबाइल को रख सकते हैं। तो आप इस टाइप के एक लकड़ी के पटिए का यूज़ कर सकते हो, ठीक है। इसके अलावा आपको क्या चाहिए, एक आपको पेन चाहिए और एक आपको कॉपी चाहिए, बस इतनी सी चीज़ चाहिए। इसमें किसी में भी आपने देखा होगा कि आपको पैसे खर्च करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अब इसको कैसे सेट करें ताकि बच्चों को ये सारा कुछ नहीं दिखे और ओनली आप जो पढ़ा रहे हैं वही दिखे। चलिए अब मैं आपको बताता हूँ मैं किस तरह से इसको सेट करता हूँ और बच्चों को ओनली कॉपी ही और आपका हाथ और पेन ही दिखता है, बाकी कुछ भी नहीं दिखता, सारा कुछ गायब हो जाता है। वो अब मैं आपको बताता हूँ। ओके, तो अब मैं आपको बताता हूँ कि इन सारी चीज़ों को कैसे सेटअप करते हैं ताकि बच्चों के पास जब जाए ये वीडियो तो उनको सिर्फ कॉपी दिखे और आपका हाथ लिखता हुआ दिखे, बाकी कोई भी चीज़ उस पर नज़र नहीं आए। तो देखिए सबसे पहले आपको क्या करना पड़ेगा कि इस प्रकार से कुछ बुक्स लेनी पड़ेगी, है ना। और इन मैंने बुक क्यों ली है, ताकि मैं अपने मोबाइल का जो कैमरा है उसकी हाइट को बढ़ा सकूं। अगर मान लीजिए यहाँ पर बुक नहीं है आपके पास तो आप कुछ ऐसी चीज़ ले लीजिए जिससे कि आप हाइट बढ़ा सकें, आप स्टूल भी रख सकते हो, ठीक है। या फिर एक साइड स्टैंड होता है, साइड स्टैंड के थ्रू भी मोबाइल का साइड स्टैंड होता है जिस पे मोबाइल को आप रख सकते हो, ऐसा भी एक स्टैंड आता है, लेकिन वो ख़रीदना पड़ेगा और ये बिना खरीदे हुए आपके पास मिल जाएगी। तो ये तो हो गई बुक। और इसके बाद आपको क्या करना है कि ये जो आपका इंस्ट्रूमेंट है जिस पे आप मोबाइल रखते हो, इसको आपको ऐसे रखना है और साथ में इसके ऊपर क्या करना है, एक बुक रख देना है। इस टाइप से हमने बुक रख दी। इसको रखने के बाद आपका जो मोबाइल है जिससे जो कैमरा आप यूज़ करोगे उस मोबाइल को आप इसके अंदर डाल देंगे। देखिए जैसे मैंने डाल दिया इस समय, ये मोबाइल अब डल गया। अब इसमें क्या करना है वो बताता हूँ मैं आपको। अगर आप ये आपके पास ये नहीं है, आप ये इस टाइप से नहीं बना सकते, तो आप क्या करो कि आप इस टाइप का एक लकड़ी का एक पटिया ले लीजिए, ठीक है। वो मिल जाता है अक्सर, कहीं पर भी घर पे पड़ा होगा इस टाइप का कोई भी, या फिर इससे पतला भी ले सकते हैं, इससे छोटा भी ले सकते हैं, थोड़ा बड़ा है तो आप इसको इस प्रकार से रखेंगे यहाँ पर और इसके ऊपर इसके ऊपर क्या करेंगे, एक बुक रख देंगे, एक बुक दो बुक, जिससे कि वो गिरे नहीं, ठीक है। फिर ये जो मोबाइल है जो आप एज अ कैमरा यूज़ कर रहे हो, इस मोबाइल को आपको इसके ऊपर रख देना है। देखिए मैंने ये मोबाइल रख दिया इसके ऊपर। ओके, कैमरा इस साइड होना चाहिए, कैमरा का साइड इधर होना चाहिए, बाकी इधर, तो आप इस तरह से सेट कर लेंगे। इसके बाद क्या करें, अपना जो कैमरा है ये वाला, इस कैमरे को चालू कर देंगे। ये कैमरा चालू हो गया। और आप फिर आप क्या करेंगे, अपने एक कॉपी ली आपने यहाँ पे और कॉपी पे आपने लिखना शुरू किया। अब जैसे मान लीजिए कि आपको लिखना है कुछ भी, आप अपने बच्चों को पढ़ाना चाहते हैं, ओके, मैंने यहाँ पे लिखना शुरू किया, ये देखिए ये मैंने लिखा यहाँ पे two x plus three y equal to nine and three x plus five y equal to six. ये कोई इक्वेशन है जिसको मेरे को सॉल्व करना है, मैं यहाँ पे इस पूरे इक्वेशन को सॉल्व करता जाऊँगा और ये देखिए इस टाइप से मैंने पूरा सॉल्व कर दिया। अब क्या होगा जब आप लिखते हो तो ये ऐसा लगता है बच्चों को ये कि बोर्ड पे सर लिख रहे हैं और उनको बहुत आसानी से इसमें समझ में भी आता है। इसलिए आप इस टाइप से अगर पढ़ाओगे तो बच्चों को वो लाइव लगेगा, लाइव लगेगा, इससे बच्चों को ज़्यादा अच्छे से समझ में आएगा, क्योंकि बच्चे को जो दिखता है उसी को वो अच्छे से समझ पाते हैं। अगर आप बिना देख दिखाए करोगे तो उतना अच्छा नहीं लगेगा, ठीक है। तो इस तरह से आप बहुत आसानी से अपने बच्चों को कोई भी चीज़ समझा सकते हो। चलो ये ये तो बात हुई एक मैथ्स टीचर की और एक साइंस टीचर की, क्योंकि इन, इन लोगों को ही ज़्यादा लिखने का काम पड़ता है। लेकिन मान लीजिए आप एक हिंदी टीचर हैं, आप सोशल स्टडी टीचर हैं, तो उसके लिए तो और आसान है। देखिए मैं बताता हूँ उसको कैसे करना है। जैसे सपोज़ करिए कि ये आपकी सोशल साइंस की कोई बुक है, अब इस बुक को मैंने यहाँ पे ये रख दिया। अब देखिए अगर मैं ऐसा रखता हूँ, ऐसा रखता हूँ तो ये बुक पूरी बच्चों को नज़र आ रही है। देखिए ये बच्चे इस समय इस बुक को भी देख रहे हैं। अब आप उसको बाकायदा इस तरह से लाइन पर लाइन आप उनको एक्सप्लेन कर सकते हो, या आपके पास अगर पेंसिल है तो पेंसिल से उसको लिख भी सकते हो जो आपको समझा रहे हैं, या फिर कोई डायग्राम बना हुआ उस डायग्राम को आप इजीली इस पर समझा पाओगे। बहुत आसानी से इस चीज़, इस मेथड के थ्रू आप इसको कर पाओगे। मान लीजिए आपको इसी, अब अपने को करना क्या है, इस वीडियो को शूट करना है। शूट करना मीन्स रिकॉर्ड करना है। तो आप क्या करेंगे, यहाँ पे जो ये बटन दिख रही है इस बटन को प्रेस करेंगे तो अब ये रिकॉर्डिंग शुरू हो गई। तो आप जो भी इस पर कुछ पढ़ाओगे इस समय वो रिकॉर्ड होना शुरू हो जाएगा, यानी आपका वीडियो शूट होना शुरू हो जाएगा। और जब आपका ये पूरा एक, एक पीरियड कंप्लीट हो जाए, जब आप पढ़ा लीजिए, वापस उसको बंद कर दीजिए, मतलब आपका जो वीडियो है वो अब रिकॉर्ड हो चुका है। इस तरीके से आप बहुत आसानी से इस वीडियो को, जो अपना जो educational video है उसको बना सकते हो। इससे क्या होगा कि आपके बच्चों को ना तो ये सब कुछ दिखाई देगा, ओनली आपका हाथ और आपका पेन जो जो लिख रहे हैं वही दिखाई देगा। उससे उनको एक लाइव क्लास का अनुभव हो जाएगा, एक लाइव क्लास को फील करेंगे वो। इसलिए ये मेथड्स बहुत अच्छी मेथड है। अब आप ये, आप साथ में ये भी चाहते हो कि जब मैं लाइव पढ़ाऊँ तब भी ये काम हो सके, तो वो भी हो सकता है। इसके लिए क्या करना पड़ेगा आपको, अपने मोबाइल में जो भी प्लेटफॉर्म को आप यूज़ करते हो, जैसे आप सपोज़ करो कि आप माइक्रोसॉफ्ट का यूज़ कर रहे हो, माइक्रोसॉफ्ट टीम ऐप के थ्रू पढ़ा रहे हो, तो आप उसको ओपन कर लीजिए। और इसके बाद जब आप शेयर ऑप्शन को ओपन करेंगे तो उसमें एक आता है वीडियो शेयर, शेयर वीडियो, तो शेयर वीडियो को आप क्लिक कर देना और इसी टाइप से वापस पढ़ाना शुरू करना। तो जो जब आप लाइव पढ़ा रहे होंगे तब भी, भी आप इसको यूज़ करके आप बहुत अच्छे से बना सकते हो। ये था पूरा सेटअप और इस तरह से मैं पढ़ाता था अभी तक, ठीक है। अब तो मैंने खैर उसको थोड़ा एडवांस कर लिया है, लेकिन अभी तक मैं इसी तरह से पढ़ाता था अपने सारे स्टूडेंट को। तो आशा करता हूँ कि आपको भी अच्छा लगा होगा और आप भी इस तरह का सेटअप बना के अपने बच्चों को पढ़ा सकते हैं। और इसके बाद अगर आपको किसी प्रकार की इसमें कोई दिक्कत जा रही हो, कोई चीज़ आपको समझ नहीं हो, तो आप कमेंट करके मुझे पूछ सकते हैं। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं एक नए विषय के साथ। तब तक आप रहिए खुश और मुझे दीजिए आज्ञा। जय हिंद।